नमस्कार मित्रों, आज हम मूल नक्षत्र के चारों चरण में शुक्र के फल की विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। यदि आपकी कुंडली में शुक्र मूल नक्षत्र में बैठे हैं तो क्या फल होगा, आइए हम जान लेते हैं। मित्रों, आपकी कुंडली में कौन सा ग्रह कौन से नक्षत्र में बैठा है, इस विषय पर हम एक वीडियो पहले ही बना चुके हैं। उस वीडियो की लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप उसको देख करके एक मिनट में तुरंत समझ जाएंगे कि आपकी कुंडली में कौन सा ग्रह कौन से नक्षत्र में बैठा है। आज हम बात करेंगे मूल नक्षत्र में शुक्र का क्या फल होगा, आइए जान लेते हैं। मित्रों, यदि कुंडली में शुक्र मूल नक्षत्र के पहले चरण में बैठे हैं तो ऐसे व्यक्ति बुद्धिमान, साहसी, निडर स्वभाव के होते हैं। किसी भी व्यक्ति से जल्दी से डरते नहीं हैं और बड़े-बड़े साहसिक काम अकेले अपनी दम पर कर भी देते हैं। लेकिन ये लोग क्रोधी, गुस्सैल स्वभाव के होते हैं और कलह प्रिय स्वभाव के होते हैं। कलह प्रिय का मतलब है कि ये लोग जहाँ भी जाते हैं वहाँ पर किसी न किसी व्यक्ति से इनके मतभेद हो जाते हैं। कभी-कभी तो इनके अपने ही परिवार में अपने ही परिवार के लोगों से मतभेद होते रहते हैं। ये लोग थोड़ा हिंसक प्रवृत्ति के भी होते हैं और जो व्यक्ति कमज़ोर होता है उसको दबाने वाले होते हैं। कभी-कभी तो ये लोग अपने ही परिवार के किसी सदस्य को बार-बार प्रताड़ित करते हैं। प्रताड़ित करने का मतलब है कि कोई भी एक बात यदि इन्होंने किसी की पकड़ ली तो उसी बात को लेकर के बार-बार उसको बोलते रहेंगे। जैसे अपने घर में अपने बेटे की या फिर अपनी बेटी की कोई छोटी सी गलती पकड़ ली तो उसी गलती को लेकर के बार-बार उसको बोलते रहेंगे। या फिर घर में किसी भी सदस्य की कोई एक छोटी गलती पकड़ ली तो उसी गलती को लेकर के बार-बार बोलते रहेंगे। ये लोग इधर की बात उधर करने वाले भी होते हैं। इनके पेट में कोई बात पचती नहीं है। यदि किसी व्यक्ति की कोई बात पता चल गई तो उसी बात को तुरंत दूसरे व्यक्ति को बता देंगे और कई बार एक की बात दूसरे को बता करके झगड़ा करवाने वाले भी होते हैं। ये लोग थोड़े धूर्त स्वभाव के होते हैं। इन लोगों को झगड़ा करवाना, झगड़ा करना अच्छा लगता है। इन लोगों को आँखों से संबंधित परेशानी होती है या फिर इन लोगों को बहुत छोटी उम्र से ही आँखों में चश्मा लग जाता है। यदि कुंडली में सूर्य और गुरु दोनों एक साथ बैठे हैं और शुक्र मूल नक्षत्र के पहले चरण में बैठे हैं तो फिर ऐसे लोग बहुत अच्छे स्वभाव के होते हैं। फिर ये लोग मुखर प्रवृत्ति के होते हैं, यानी कि जो कुछ बोलना है बहुत स्पष्ट और अच्छा बोलने वाले होते हैं। ये लोग वाचाल होते हैं, बोलने में माहिर होते हैं, अपनी बातों को समाज में बहुत सही ढंग से रखने वाले होते हैं। ये लोग बुद्धिमान होते हैं। कई बार तो समाज में सलाहकार के तौर पर काम करने वाले होते हैं या फिर समाज में किसी न किसी बड़े व्यक्ति के शागिर्द होते हैं। शागिर्द का मतलब है कि किसी बड़े व्यक्ति के आसपास रहने वाले होते हैं या फिर बड़े लोगों के साथ में उठने बैठने वाले होते हैं। मित्रों, यदि आपकी कुंडली में शुक्र मूल नक्षत्र के पहले चरण में बैठे हैं तो आप किसी भी व्यक्ति की बातों से ज़्यादा मतलब मत रखिए। आपके अंदर बहुत सारी काबिलियत है, आप कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन व्यर्थ के लड़ाई झगड़े से दूर रहिए और दूसरों की बुराई करने से बचिए तो आपके लिए अच्छा है।
मित्रों, यदि कुंडली में शुक्र मूल नक्षत्र के दूसरे चरण में बैठे हैं तो ऐसे व्यक्ति बुद्धिमान, विद्वान होते हैं और महत्वाकांक्षी स्वभाव के होते हैं। हमेशा आगे बढ़ने की कोशिश करते रहते हैं। एक जगह से पैसे कमाने के बाद तुरंत दूसरी जगह से पैसे कमाने की जुगत में लग जाते हैं और इसी कारण से ये लोग महत्वाकांक्षी होते हैं, इसी कारण से अपने जीवन में अच्छी सफलता प्राप्त करते हैं। ये लोग मेहनती, परिश्रमी स्वभाव के होते हैं और पढ़ाई लिखाई के लिए या फिर किसी चीज़ को जानने के लिए बहुत मेहनत करते हैं और जीवन में ये लोग हमेशा कोई भी नई चीज़ को सीखने में पीछे नहीं हटते। यदि कोई नई चीज़ सीखने को मिल रही है, कोई नई चीज़ जानने को मिल रही है, तो फिर ये लोग मेहनत से, लगन से सीखने वाले होते हैं। ये लोग वैसे तो शांति प्रिय स्वभाव के होते हैं, फालतू के लड़ाई झगड़ों में नहीं पड़ते हैं, शांति प्रिय होते हैं। लेकिन यदि इनके अधिकारों की बात आ जाए, इनके हक की बात आ जाए, तो फिर ये लोग अपने हक के लिए संघर्ष करते हैं, अपने हक के लिए किसी भी व्यक्ति से भिड़ जाते हैं। शांति प्रिय होते हैं, लड़ाई झगड़ा पसंद नहीं करते, लेकिन यदि कोई व्यक्ति लगातार इनको दबाने की कोशिश करे या फिर इनके अधिकारों को काटने की कोशिश करे तो फिर ये लोग भिड़ जाते हैं। फिर नहीं देखते कि सामने कौन है, फिर संघर्ष करके अपने अधिकारों को छीन करके ले लेने वाले होते हैं। ये लोग अपने जीवन में जो भी काम करते हैं, व्यवसाय करते हैं या कोई भी नौकरी वगैरह करते हैं, तो पहली नौकरी या पहला व्यवसाय जो करते हैं उसमें सफलता नहीं मिलती है। जब उस पहली नौकरी या पहले व्यवसाय को बदल कर दूसरा व्यवसाय या दूसरी नौकरी करते हैं, उसमें सफलता प्राप्त करते हैं। यानी कि हम कह सकते हैं कि इन लोगों को व्यापार बदलने के बाद या फिर काम बदलने के बाद उन्नति मिलती है। ये लोग सामाजिक स्वभाव के होते हैं और समाज के लिए कुछ ना कुछ अच्छा करने वाले भी होते हैं। कई बार ये लोग समाज में महिलाओं के अधिकारों के लिए लड़ाई करने वाले होते हैं, महिलाओं के अधिकारों के लिए संघर्ष करने वाले होते हैं, या फिर महिलाओं की किसी संगठन से जुड़ करके उसके लिए काम करते हैं, या फिर अनाथालय जैसी संस्थाओं से जुड़ करके, वृद्धाश्रम जैसी संस्थाओं से जुड़ करके काम करते हैं। कहने का मतलब है कि किसी न किसी प्रकार की कोई ना कोई सामाजिक संस्था से, सामाजिक ट्रस्ट से या फिर धार्मिक ट्रस्ट से जुड़ करके काम करने वाले होते हैं। इन लोगों के अंदर लीडरशिप क्वालिटी भी बहुत अच्छी होती है। यदि जीवन में कभी भी इन लोगों को किसी का नेतृत्व करने का अवसर मिले तो फिर ये लोग अच्छा नेतृत्व करते हैं, क्योंकि इनके अंदर एक बहुत अच्छा लीडर छुपा होता है। यदि ये लोग समाज में किसी का नेतृत्व नहीं करते तो कई बार अपने ही घर के मुखिया होते हैं और अपने पूरे घर को सही रास्ते पर ले जाने वाले होते हैं। इन लोगों को हेल्थ वाइज परेशानी होती है, कई बार बात की समस्या होती है, शरीर में वायु विकार वगैरह की समस्या होती है, क्योंकि इन लोगों की बात प्रवृत्ति होती है, बात प्रकृति होती है और बात प्रकृति होने के कारण इन लोगों को पेट से संबंधित समस्याएं हमेशा बनी रहती हैं।
या फिर पेट में गैस वगैरह बनने की समस्या होती है। इसी कारण से इनका जो शरीर होता है वो थोड़ा स्थूल होता है, यानी कि एकदम पतला एक हड्डी का शरीर इनका नहीं होता, इनका शरीर थोड़ा मांसल होता है, थोड़ा हृष्ट-पुष्ट होता है। इस कारण से इनको परेशानी भी होती है। इन लोगों के लिए सलाह है कि आप थोड़ा एक्सरसाइज वगैरह करना शुरू करिए तो अच्छा रहेगा, या फिर योग प्राणायाम वगैरह करिए तो अच्छा रहेगा। मित्रों, यदि कुंडली में शुक्र मूल नक्षत्र के तीसरे चरण में बैठे हैं तो ऐसे व्यक्ति बुद्धिमान, विद्वान और धर्म के जानकार होते हैं। केवल एक धर्म के नहीं, ये लोग सभी धर्मों के विषय में अच्छी जानकारी रखने वाले होते हैं और ये लोग जिज्ञासु प्रवृत्ति के भी होते हैं। जो चीज़ इनको नहीं आती है उस विषय को जानने की, समझने की कोशिश करते हैं। ये लोग अन्वेषक प्रवृत्ति के होते हैं, यानी कि हमेशा कुछ ना कुछ नया खोजने की कोशिश करते रहते हैं। कई बार तो दूसरों की बातें जानना, दूसरों के सीक्रेट जानना इन लोगों को अच्छा लगता है और इनके पेट में कोई बात पचती नहीं है। यदि किसी व्यक्ति का कोई राज, कोई सीक्रेट इनको पता चल गया तो फिर जब तक दूसरे को नहीं बता देंगे तब तक इनको शांति नहीं मिलेगी। यदि किसी का सीक्रेट जान लिया तो जब उस सीक्रेट को सबको बता देंगे तब जाकर के इनको शांति महसूस होती है। लेकिन ये लोग व्यवहारिक प्रवृत्ति के होते हैं और समाज में सभी लोगों से अच्छा व्यवहार बना करके रखने वाले होते हैं। बुद्धिमान होते हैं, तेजस्वी होते हैं और वाक्पटु होते हैं, बोलने में माहिर होते हैं, अपनी बातों को समाज में अच्छे ढंग से रखने वाले होते हैं। ये लोग सुखी जीवन जीने वाले होते हैं, धनवान होते हैं। इन लोगों के पास में सुख के सारे साधन मौजूद होते हैं। लेकिन यदि कुंडली में शुक्र अकेले बैठे हैं तो फिर ऐसे लोगों के पास में पर्याप्त पैसा रुपया नहीं होता है, बल्कि ये लोग मिडिल क्लास से भी नीचे रहने वाले होते हैं और इनके जीवन में सुखों की भी कमी होती है। लेकिन ये तभी होगा जब शुक्र अकेले बैठे हों। यदि शुक्र किसी और ग्रह के साथ बैठे हैं तो फिर ये लोग धनवान होते हैं, बुद्धिमान होते हैं और अपने जीवन में सुख भोगने वाले होते हैं। मित्रों, यदि कुंडली में शुक्र मूल नक्षत्र के चौथे चरण में बैठे हैं तो ऐसे व्यक्ति बुद्धिमान, चतुर और बहुयुक्ति वाले होते हैं, यानी कि जुगाड़ू प्रवृत्ति के होते हैं। किसी भी तरह से जुगाड़ लगा करके अपना काम बनाने में माहिर होते हैं और ये लोग धनवान भी होते हैं। इन लोगों के पास में पैसा रुपया पर्याप्त मात्रा में होता है और ये लोग अपने जीवन में अपनी मेहनत से भी अच्छी मात्रा में पैसा कमाते हैं। लेकिन इन लोगों के अपने घर में अपने ही परिवार के लोगों से मतभेद होते रहते हैं, छोटे-छोटे मतभेद। जैसे इनके पिताजी कोई बात कहेंगे इनको अच्छी नहीं लगेगी, ये लोग कुछ कहेंगे इनके पिताजी को अच्छा नहीं लगेगा। इस तरह से इनके परिवार में इनका चलता रहता है। परिवार में किसी न किसी व्यक्ति से इनके मतभेद होते रहते हैं।
कभी-कभी तो परिवार के पूरे लोग एक तरफ और ये लोग एक तरफ, पूरे लोग कुछ और चाहते हैं, ये लोग कुछ और चाहते हैं, इनके मतभेद होते रहते हैं। लेकिन ये लोग अपने परिवार से, अपने कुटुंब से प्रेम करने वाले भी होते हैं। मतभेद होते हैं लेकिन मनभेद नहीं होते। ये लोग कल्पनाशील प्रवृत्ति के होते हैं, हमेशा मन में कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं और बहुत ज़्यादा सोचते हैं, बहुत ज़्यादा चिंता करते हैं। इसी कारण से ये लोग तनाव में रहने वाले भी होते हैं और कभी-कभी मानसिक तनाव ज़्यादा होने के कारण इन लोगों को अनिद्रा जैसे रोग भी हो जाते हैं। अनिद्रा रोग का मतलब है कि रात में नींद नहीं आने की समस्या इनको हो जाती है। यदि कुंडली में सूर्य और शनि दोनों एक साथ बैठे हैं तो फिर ये लोग बुद्धिमान विद्वान होते हैं, लेकिन निम्न स्तर के ग्रंथों को पढ़ने वाले होते हैं, यानी कि कुछ ना कुछ अश्लील साहित्य वगैरह या फिर कुछ ना कुछ ऐसी पुस्तकें पढ़ते हैं जिन पुस्तकों का असर समाज पर गलत पड़ता है। कई बार ऐसे लोग अपने धर्म की या फिर अपने विषय की चीज़ों को छोड़ करके दूसरों के अन्य विषयों की चीज़ें पढ़ना शुरू कर देते हैं, जिस कारण से इनका पतन होता है, इनको परेशानी होती है। लेकिन ऐसा जब होगा जब कुंडली में सूर्य और शनि एक साथ बैठे हों, अन्यथा नहीं। मित्रों, यदि आपकी कुंडली में शुक्र मूल नक्षत्र के चौथे चरण में बैठे हैं तो आप मानसिक तनाव थोड़ा कम लीजिए तो अच्छा है। मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।